हाय एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार चटपटी खट्टी मीठी चाट की रेसिपी, आलू चाट की रेसिपी। अगर आपके पास उबले हुए आलू नहीं है तो भी आप इसे कच्चे आलू से बना सकते हैं, बहुत ही यमी लगती है। सिर्फ पाँच मिनट में ये तैयार हो जाती है। बहुत ही आसान तरीका है। कभी भी आपका मन कर जाए कुछ चटपटा खट्टा मीठा खाने का तो इस चाट को आप फटाफट पाँच मिनट में बना सकते हैं। साथ ही एक चटनी की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिसके बिना ये चाट अधूरी है और वो दो मिनट में बन जाती है। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
आज मैं यहाँ पे आपके साथ दो मिनट में बनने वाली चाट की चटनी की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पैन में ले लिया है आधा कप चीनी, दो टेबलस्पून यहाँ पे मैं ले रही हूँ अमचूर पाउडर। ये बिना गुड़ बिना इमली की लाल वाली चटनी है। हाफ टी स्पून सौंठ पाउडर, हाफ टी स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून सफ़ेद नमक, एक टीस्पून देगी मिर्च। इससे बहुत ही अच्छा कलर भी आता है और ये बहुत ज़्यादा तीखी भी नहीं होती है। अब मैं इसके अंदर पानी ऐड करूँगी हाफ कप। और अभी तक मैंने गैस बिल्कुल भी ऑन नहीं की है, इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और उसके बाद ही मैं गैस को ऑन करूँगी। तो यहाँ पे मैंने गैस को ऑन कर लिया है। दो से तीन मिनट इस मिक्सचर को हमें पकाना है मीडियम फ्लेम पे और आप देखेंगे आपकी चटनी इतनी जल्दी तैयार हो जाएगी। तो दो मिनट इसे मैं मीडियम फ्लेम पे पकाऊंगी और दो मिनट में हमारी चटनी रेडी हो जाएगी। यहाँ पे ये देखिए हमारी चटनी बिल्कुल रेडी हो गई है। तो अभी ये गर्म है, आपको इतना नज़र नहीं आ रहा होगा भाप वगैरह से। बिल्कुल मतलब इतनी टेस्टी चटनी है ना, मेरी गारंटी है आप सारी चटनियाँ भूल जाएंगे चाट की, क्योंकि ये दो मिनट में तैयार हो जाती है बिना किसी इमली बिना किसी गुड़ के। तो ये देखिए हमारी चटनी रेडी हो गई है। अभी थोड़ी पतली लग रही है, जैसे ये ठंडी होगी और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो ये हमारी चटनी तैयार हो गई है। मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे साइड में रख देती हूँ ठंडा होने के लिए। अब यहाँ पे मैंने आलू लिए हैं, ये करीब चार से पाँच आलू मैंने बड़े साइज़ के लिए थे, अच्छे से मैंने धोकर इसे काट लिया है इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में। बहुत बार क्या होता है हमारे पास उबले हुए आलू नहीं होते हैं तो इस तरीके से कच्चे आलू से ये चाट बना सकते हैं। इसके ऊपर मैंने दो टेबल स्पून डाला है अरारोट या फिर कॉर्नफ्लावर, आप कुछ भी डाल सकते हैं। इससे हमें इसे अच्छे से कोट करना है। ध्यान रहे आपके आलू गीले होने चाहिए, जैसे आप इसे धो के निकालें तुरंत इस काम को करें। और इससे क्या होगा, जो अरारोट है वो अच्छे से चिपक जाएगा, कॉर्नफ्लोर अच्छे से इसमें जब एक अच्छी सी कोटिंग हो जाएगी फिर इन्हें हम फ्राई करेंगे और इससे जो आलू है वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है, बहुत अच्छे से तेज़ गरम करना है। इसके बाद मैं इसमें ये आलू के पीसेस फ्राई करूँगी।
इन्हें हमें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है और फ्राई करते करते ये आलू गल जाते हैं। तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि आलू कच्चे रह जाएँगे। तो मीडियम फ्लेम पे इन्हें फ्राई होने दें और धीरे धीरे आप देखेंगे इनका जो कलर है वो गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो जाएगा और आलू भी अंदर से पक जाते हैं इतनी देर में। तो इन्हें मैं फ्राई होने देती हूँ। ये देखिए काफ़ी अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। इसे मैं निकाल लेती हूँ। इसी तरीके से मैं फिर से आलू डालूँगी। तो एक साथ आपको पूरी कढ़ाई भरनी नहीं है, थोड़े-थोड़े आलू करके फ्राई करना है। एक साथ भर देंगे तो तेल का टेम्परेचर कम हो जाएगा और फिर आलू अच्छे से पकेंगे नहीं, उस पर क्रिस्पी लेयर नहीं आएगी। तो यहाँ पे मैं इन सारे आलू को तीन बार में फ्राई करने वाली हूँ और इसे आपको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तो यहाँ पे ये जो आलू हैं ये भी फ्राई हो गए हैं। अब मैं इसमें तीसरा बैच डालने वाली हूँ। तो इस तरह से इन्हें अच्छे से फ्राई कर लीजिए और ये गल भी जाते हैं। अगर आपको लगता है कि नहीं गले हैं तो इसका तरीका मैं फिर से आपको दिखाऊंगी एक बार कि किस तरीके से आपके आलू पूरे अच्छे से पक जाएंगे। तो यहाँ पे जो तीसरा बैच है वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब यहाँ पे ये जो आलू है ये भी गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। तो जो पहले वाले आलू थे वो भी मैं इसके अंदर डाल दूंगी और एक बार मैं फिर से फ्राई कर लूँगी। दोबारा फ्राई करने से ये जो आलू हैं वो और ज़्यादा क्रिस्पी हो जाते हैं और अगर कोई आलू नहीं भी पका है तो वो दोबारा फ्राई करने से पक जाता है। तो बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहते हैं आलू और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी लगते हैं। तो कभी भी मेरा जब मन करता है चाट खाने का तो इस तरह से ये आलू चाट मैं फटाफट बना लेती हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लगता और चटनी मैं हमेशा बना के रखती हूँ। और वैसे भी आपने देखा दो मिनट में वो चटनी तैयार हो जाती है। तो इस तरीके से ये आलू की चाट बहुत जल्दी तैयार करके आप खा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे पाँच मिनट के लिए और फ्राई कर लिया है और काफ़ी अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है और आलू भी बहुत अच्छे से पक चुके हैं। तो अब मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। अगर आप ऑयल ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं तो इसे टिश्यू पेपर पे निकालें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इससे जो टिश्यू पेपर है वो सारा इसका ऑयल अब्जॉर्ब कर लेगा। और इस चाट को आप गर्मा गर्म आलू से बनाएं, बिल्कुल भी ठंडा ना होने दें। जितना जल्दी बनाएंगे उतनी ये टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है जिसमें मैं ये आलू ऐड कर दूँगी। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी एक प्याज बारीक कटी हुई। तो ये थोड़ी सी प्याज मैंने गार्निशिंग के लिए बचा ली है। अब मैं इसमें डालने वाली हूँ एक टमाटर बारीक कटा हुआ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरे धनिए की चटनी जो हम नॉर्मली घर में बनाते हैं। इसमें मैंने खट्टे के लिए थोड़ा सा अमचूर डाल दिया था या थोड़ा चाट मसाला आप डाल सकते हैं। और ये जो वो चटनी है, ये वही चटनी है जो मैंने अभी तैयार की थी। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी चाट वाली चटनी तैयार हुई है दो मिनट में। तो इस तरीके से मैंने जितना आप खट्टा मीठा रखना चाहें उसके हिसाब से डाल सकते हैं। थोड़ा सा ये भुना हुआ जीरा पाउडर मैं ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा सफ़ेद नमक, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च और ये थोड़ा सा मैंने यहाँ पे चाट मसाला ऐड किया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये देखिए हमारी कितनी खट्टी मीठी चटपटी आलू चाट रेडी है सर्व करने के लिए। देखा कितना कम टाइम लगता है इसे बनाने में। तो कभी भी आपके मेहमान भी आ जाएं तो भी आप इसे फटाफट बना सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया से गार्निश कर देते हैं तो इससे ये बहुत ही कलरफुल लगती है और खाने में तो बहुत ही यमी है। इस तरह की आलू की चाट आपको मार्केट जाके खाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे घर पे इतनी आसान तरीके से बना सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। और लिख के ज़रूर बताइएगा, आपका जो कमेंट होता है उसका मुझे बेसब्री से इंतज़ार होता है कि आपने इसे बनाया तो कैसी बनी या आपको या आपकी फैमिली को पसंद आई या नहीं। तो इसे मैं सर्व कर लेती हूँ इस तरह से प्लेट में और थोड़ा सा ऊपर से गार्निश कर देंगे प्याज से, टमाटर से और हरे धनिए से। थोड़ा सा टमाटर डाल देते हैं, इसे ये देखने में बहुत ही कलरफुल लगती है। थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ी सी यहाँ पे मैं भुजिया डाल रही हूँ। आप बेसन भुजिया या आलू भुजिया कुछ भी डाल सकते हैं, इससे ये और भी देखने में अच्छी लगती है और खाने में तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये हो गई हमारी पाँच मिनट में बनने वाली आलू चाट रेडी। कभी भी आपका मन करे इसे फटाफट बनाएं, खुद भी खाएं, दूसरों को खिलाएं, बच्चों को खिलाएं, बहुत ही यमी लगती है। और लिख के ज़रूर बताएं कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।